नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा इंस्टाग्राम का अकाउंट, आप इसको जरूर पेज को फॉलो कर लीजिए। Study for civil dot services है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये। और इसमें देखिए अगर आप यहाँ देखेंगे हाईलाइट्स में हम लोग यहाँ पे पूरा के पूरे पिक्स एक साथ दे देते हैं जो आप कभी भी देख सकते हैं। बाकी हमारे स्टोरी पे कई सारे हम यहाँ पे डेली डेली डालते रहते हैं। स्टोरी के लिए इस पर क्लिक करेंगे तो डेली की डेली स्टोरी रहेगी। स्टोरी लेकिन जो होती है वो चौबीस घंटे के लिए होती है, लेकिन हम उसको इसलिए हाईलाइट में कर देते हैं ताकि आप लोग जो है इसमें अगर एक साथ सारी किसी पीडीएफ की पिक्स देखना चाहें तो आप यहाँ देख सकते हैं।
दोस्तों, samiksha adhikari के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए ये मॉक टेस्ट पेपर नंबर नाइन है और सामान्य हिंदी के प्रश्नों को हम देख रहे थे। कुल मिलाकर साठ प्रश्न है। विलोम शब्दों से शुरुआत होती है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पहला जो प्रश्न दिया हुआ है उसे ध्यान से देखिएगा और खुद से भी हल करने का प्रयास कीजिएगा। देखिए, साक्षर या पढ़ा लिखा, साक्षर अर्थात जिसे कि अक्षरों की जानकारी हो, मतलब पढ़ा लिखा व्यक्ति, उसके लिए विलोम आपको तलाशना है। तो अप्राज्ञ होगा, ध्यान से देखिए, अक्षर शत्रु होगा, अनुपदिष्ट होगा या फिर सभी होगा, बताइए। तो पहले का हो जाएगा इसमें से घ वाला, सभी। अप्राज्ञ भी उसी को कहा जाता है जो पढ़ा लिखा ना हो, अक्षर शत्रु भी उसी को कहा जाता है जो अक्षरों का ही दुश्मन हो, और अनुपदिष्ट का मतलब है जिसे कि कोई उपदेश न दिया हो। तो जो गुरु होते हैं, जो कि शिक्षा देते हैं, चाहे वो टीचर हो या पहले के गुरु आश्रम वाले गुरु हो, तो वो उपदेश के माध्यम से ही तो सिखाते हैं, आपको कुछ भाषण देते हैं तो उससे आप सीखते हैं। तो ये अनुपदिष्ट है, यानी इसे कोई उपदेश ही नहीं दिया है, ठीक है। तो ऐसे व्यक्ति को क्या कहा जाएगा? निरक्षर कहा जाएगा या बेपढ़ा कहा जाएगा? तो इसका घ वाला हो जाएगा। इसके बाद दूसरे नंबर के प्रश्न को देखते हैं, सजीव या जीवित। यहाँ आप देख रहे हैं जीवित या सजीव एक ही बात है। इसके लिए विलोम आपको ढूंढना है। तो निर्जीव होता है वैसे तो कॉमन, लेकिन यहाँ दिया है प्रमीत, फौत और मुतवफ़ा। अब इसमें से आप देखकर बताइए, और इसका हो जाएगा घ वाला, सभी इसमें सत्य है, ठीक है। प्रमीत का मतलब भी होता है निर्जीव, फौत का मतलब भी होता है मुर्दा या निर्जीव, और मुअफ़्फ़ा का भी मतलब वही होता है, ठीक। इसके बाद तीसरे नंबर के प्रश्न को देखिए, गलत विलोम युग्म का चयन कीजिए। जो शब्द आपको नए लग रहे हैं उसको कॉपी पर नोट करते जाइए अर्थ के साथ। गलत विलोम युग्म का आपको चयन करना है, तो यहाँ दिया हुआ है दिविक्षया और अभ्यतीत, ऐसे दिया है, विनष्ट और मरहूम, धुतुक और तूर्य और उपरोक्त सभी, तो बताइए। और जो तीसरा है ना, इसका घ हो जाएगा उपरोक्त सभी। ये विलोम नहीं है, आपस में पर्यायवाची है। दिवक्षया और अभ्यतीत दोनों समानार्थी हैं। विनष्ट और मरहूम दोनों का अर्थ होता है नष्ट हो चुका या मृत हो चुका, उसको कहते हैं मरहूम, उसी को कहते हैं विनष्ट। और धुतुक और तूर्य का मतलब होता है प्रतापी, बलशाली, ठीक। तो इसमें जितने हैं वो समानार्थी हैं, विलोम नहीं। इसके बाद आगे बढ़े, प्रश्न संख्या चार को देखिए। यहाँ कहा गया कि पुलिनवती, अब इसमें से आपको जो सही विलोम युग्म है उसका चयन करना है। तो पुलिनवती और वहती, विलोम आपको तलाशना है, ये ध्यान दीजिएगा। विरेफ और शिफा, इशरत और कीर्ति, दुखद और नंदक, बताइए।
तो जो चौथे नंबर का ये क्वेश्चन है, इसका घ ही सही है, दुखद और नंदक। दुखद मतलब क्या होता है? जो दुख का कारण बने या दुख से युक्त हो, और नंदक का मतलब जो प्रसन्नता से युक्त हो, आनंद से युक्त हो। तो यही एकमात्र इसमें सही है। बाकी जितने हैं वो समानार्थी हैं, जैसे पुलिनवती और वहती ये नदी को कहा जाता है। और विरेफ और शिफा जो है ये जो जुगनू होते हैं उनके लिए इस्तेमाल होते हैं। द्विरेफ नहीं है, विरेफ है, ध्यान दीजिएगा। और इशरत या कीर्ति, कीर्ति का मतलब आप जानते ही हैं प्रसिद्धि, तो इशरत भी उसको कहा जाता है। ये सब समानार्थी हैं, एकमात्र विलोम यही है। पांचवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। सुदिन का उचित विलोम आपको तलाशना है। सुदिन, सुदिन मतलब क्या होता है? अच्छे दिन। तो इसका विलोम क्या हो सकता है? नाराज हो सकता है, कुदिन हो सकता है, क तथा ख दोनों हो सकते हैं, या विपदा हो सकता है। ठीक, बताइए। तो जो पांचवें नंबर का ये प्रश्न है, इसका करेक्ट आंसर ग वाला हो जाएगा, यानी क और ख दोनों। नाराज जो होता है ये दुर्दिन को कहा जाता है, कुदिन भी उसी को कहते हैं। विपदा का मतलब तो आफत या मुसीबत होता है, उसका दिन से कोई लेना देना नहीं होता है। तो यहाँ हमने ग वाले को चुना है, ग वाले पे निशान लगा लीजिए और आगे चलिए। प्रश्न संख्या छह को देखते हैं। सही विलोम युग्म का आपको चयन करना है। विस्तीर्ण का वराक होता है, सुगति का विगति होता है, अनपाय का अनुपाय होता है, अपेल का आरूढ़ होता है। ये दिया है। अब बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका जो राइट आंसर है वो क वाला हो जाएगा, विस्तीर्ण का वराक। विस्तीर्ण मतलब होता है फैला हुआ, दूर दूर तक जिसका विस्तार हो उसको कहते हैं। वराक मतलब छोटा, सकरा या संक्षिप्त, तो ये वाला सही है। बाकी सुगति और विगति जो दिया है वो विलोम युग्म गलत है। इसके बाद अनपाय का अनुपाय नहीं होता है, ये भी गलत है। अपेल का आरूढ़, ये दोनों समानार्थी शब्द हैं तो ये विलोम हो नहीं सकते। इसमें सही कौन सा है? क वाला सही है। इसके बाद सातवें नंबर के प्रश्न को देखें, विकृत। विकृत जो शब्द है इसके लिए विलोम आपको तलाशना है, तो आड़क होगा, कितव होगा, उज्झड़ होगा या फिर सुकृत होगा। इसमें से होगा क्या? आड़क, कितव, उज्झड़ और सुकृत दिया है। तो विकृत मतलब होता है जिसकी की आकृति खराब हो गई हो, उसमें विकार आ गया हो, तो उसका हो जाएगा सुकृत, ठीक। और बाकी जो है वो इसमें देखे जाए तो सब समानार्थी हैं। आड़क भी विकृत को ही कहा जाता है, कितव भी उसी को कहा जाता है और उज्झड़ भी उसी को कहा जाता है। एकमात्र सुकृत इसका विलोम। इसके बाद आठवें नंबर के प्रश्न को देखिए, सौभाग्य, इसका आपको विलोम ढूंढना है। तो दुर्दैव होगा, कमबख्ती होगा, शामत होगा या फिर सभी होगा। सौभाग्य मतलब अच्छा भाग्य, तो दुर्भाग्य इसका होना चाहिए। अब दुर्भाग्य से ही मिलता जुलता शब्द है दुर्दैव, कमबख्ती का भी वही तात्पर्य है, शामत का भी वही तात्पर्य है, तो सभी हो जाएगा। यहाँ तक हमने देखा। इसके बाद नौवें नंबर के प्रश्न को देखिए, यहाँ थोड़ा संशोधन कर लीजिए, निशिचर होगा, ठीक। निशिचर निकर पतंग सम रघुपति बान कृशानु। जननी, यहाँ जो आगे की पंक्तियां हैं, जननी हृदय धीर धरु जरय निशाचर जानु, तो ये पंक्तियां हैं रामचरितमानस की। फिलहाल इसमें जो रेखांकित शब्द है वो निशिचर है और सम है। सम का मतलब क्या होता है? समान, और निशिचर मतलब होता है राक्षस। तो आप बताइए कि इन दोनों शब्द युग्मों का विलोम क्या होगा। विलोम युग्मों का आपको चयन करना है। इधर वाले में आप राक्षस का ढूंढिएगा मतलब विलोम, और इधर वाले में समान का। तो गीर्वाण और विषम होगा, त्रिदश और असम होगा, अजर और उचंड होगा, या सभी सत्य हैं, ये वाला हो जाएगा।
और इसे अगर देखा जाए तो इसका घ हो जाएगा। नौवें नंबर का जो प्रश्न है इसका घ वाला सही है। इसमें जितने हैं वो सभी सत्य हैं। गीर्वाण मतलब होता है देवता, तो राक्षस का विलोम क्या होगा? देव या देवता हो जाएगा। त्रिदश का मतलब भी देव होता है। अजर मतलब भी जो मृत्यु को प्राप्त न हो, बूढ़े न हो, वो देवता होते हैं। तो ये सभी सत्य हैं। और इधर वाले में सम का विषम होता ही है, असम भी होता है, उच्चंड भी होता है, तो इसका घ वाला होगा। इसके बाद दसवें नंबर के प्रश्न को देखें, ये विलोम का आखिरी प्रश्न है। नर हो न निराश करो मन को, अखिलेश्वर है अवलंबन को। अवलंबन यहाँ पर होना चाहिए था, अवलंबन नहीं होगा इस प्रकार से। मतलब ये मैथिली शरण गुप्त जी की कविता है और काफ़ी अच्छी कविता है, निराशा में डूबे व्यक्ति को उबारने वाली। तो इसमें आपको ये बताना है कि जो अखिलेश्वर और निराश शब्द दिया है ना, इसके लिए विलोम कौन सा होगा। निराश के लिए आशावान होना चाहिए विलोम, और अखिलेश्वर का क्या हो जाएगा? अखिलेश्वर का मतलब होता है ईश्वर, तो इसका हो जाएगा दानव या असुर, राक्षस। अब इसमें देखकर बताइए, तो इसमें दिया है आशावान, निराश का आशावान दिया है और अखिलेश्वर का दे दिया है समानार्थी ईश्वर, तो ये नहीं हो सकता। इसके बाद आशान्वित, यहाँ तक तो ठीक है, और दूसरा दिया है जातुधान, तो ये सही है। जातुधान जो है राक्षस को कहा जाता है, आशान्वित मतलब निराश का उल्टा हुआ, ठीक है। आशा में ये भी सही है। और देवारी, देवताओं का अरि, यानी देवताओं का दुश्मन कौन है? राक्षस है, आए दिन परेशान करते हैं। तो इसमें ख और ग दोनों सत्य है। इसके बाद अब ग्यारहवें नंबर के प्रश्न से पर्यायवाची आरंभ होता है। इसमें दिया है कि मृग शावक, मृग छौना या हिरण का बच्चा, बात एक ही है। तो जो हिरण का बच्चा होता है उसके लिए उचित पर्याय शब्द आपको तलाशना है। व्याध मीत होता है, या फिर इसमें से देख लीजिए और भी शब्द दिए हैं, जैसे कि वाताट दिया हुआ है, मयू दिया है और सभी दिया है। कौन सा होगा पर्यायवाची, इसमें से क्या होगा? तो ये सभी हो जाएंगे। व्याध मीत भी होता है, वाताट भी होता है और मयू भी होता है। व्याध मीत अच्छा क्यों कहा जाता है? व्याध मतलब होता है बहेलिया और मीत मतलब उसका मित्र। तो ये बहेलियों के चंगुल में आसानी से फंस जाते हैं क्योंकि बच्चे होते हैं, बड़े भोले भाले होते हैं, ठीक है, इन्हें पकड़ना आसान होता है। तो इसमें घ वाला हो जाएगा सभी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, दिलरुबा का अर्थ क्या होता है? दिलरुबा, ठीक है, ये शब्द जो है थोड़ा सा रूमानी हो गया। अब यहाँ देखकर बताइए, प्रेमिका होता है, माशुका होता है, साकी होता है या फिर सभी होता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो घ हो जाएगा, सभी। प्रेमिका और माशुका तो आप समझ ही रहे हैं, साकी भी उसी को कहा जाता है। गाना आया था ना वो साकी रे, तो वो वाली साकी जो है वो प्रेमिका को बोलते हैं। दिलरुबा भी वही होता है। इसके बाद आगे चलें, घ वाला हमने चुना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिए, आस्थान, ये शब्द आप देख रहे हैं, आस्थान। अब इसका आपको उचित अर्थ यानी जो पर्यायवाची है वो बताना है। देवालय होता है, महास्थान होता है, राजदरबार होता है या उच्च स्थान होता है। अब इसमें से कोई एक ही हो सकता है, कौन होगा? इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा राज दरबार। ये देवालय को नहीं कहा जाता है, जो राज दरबार यानी राजा का दरबार होता है उसको कहते हैं आस्थान। इसके बाद नेक्स्ट, नासा शब्द का उचित पर्यायवाची ढूंढिए। ये अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नहीं है, नासा ये, स-, ये, अ, हिंदी का शब्द है, या हिंदी कहें या संस्कृत कहें तो ज़्यादा सही रहेगा। अब बताइए इसका उचित पर्याय क्या हो सकता है? नस्त हो सकता है, नक्र हो सकता है, पत हो सकता है या फिर सभी हो सकता है। तो नासिका का ये पर्यायवाची है, पहली चीज़ नाक को कहा जाता है नासा, और उसको नस्त भी कहते हैं, नक्र भी कहते हैं, नक्र जो है ये तत्सम शब्द है, पत भी कहते हैं, मतलब सभी कहते हैं।
इसके बाद पंद्रहवें नंबर के प्रश्न को देखें, तंत्र मंत्र को अन्य किस नाम से जानते हैं? करबर कहते हैं, अपसू कहते हैं, अंक्षर कहते हैं या सभी कहते हैं? तंत्र मंत्र जो होता है उसको किस नाम से जानते हैं? तो जो पंद्रहवां है ना, इसका घ हो जाएगा, ये सभी कहते हैं, मतलब करबर भी कहते हैं, ध्यान से देखें, करबर भी कहते हैं, इसके अलावा अपसू भी कहते हैं, अंक्षर भी कहते हैं। ये जितने संबोधन है ये तंत्र मंत्र के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसके बाद सोलहवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, घुघुआ और घुग्घू <laughs> अच्छे शब्द है ना। अब इसमें आपको इसके पर्यायवाची ढूंढने हैं, तो ये उल्लू के पर्यायवाची है या इसमें और भी संबोधन दिया है तो ये नक्तंचर के पर्यायवाची है। केवल ख वाला सही है या दोनों सही है, बताइए। घुघुआ और घुग्घू ये दो शब्द दिए हैं ना, तो ये दोनों शब्द जो है ये उल्लू के लिए इस्तेमाल होते हैं और उल्लू को नक्तंचर भी कहा जाता है। तो इसमें जितना दिया है वो सभी सत्य है, इसलिए हम घ वाले को चुन लेते हैं, क तथा ख दोनों। उल्लू का ये नक्तंचर भी पर्यायवाची होगा, घुघुआ भी होगा और घुघू भी होगा। ये घू घू बोलता है तो इसलिए इसको घुघू बोलते हैं, इसकी आवाज़ को देखकर इसको रखा गया नाम। इसके बाद सत्रहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, चिबिल्ला, ठीक है, चिबिल्ला शब्द का उचित पर्याय आपको बताना है। तो अशांत होता है, उत्कंठित होता है, आवलित होता है या सभी होता है। और जो सत्रहवां प्रश्न आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर घ हो जाएगा, सभी। चिबिल्ला का यहाँ पर्यायवाची जो है वो अशांत, उत्कंठित और आवलित जो व्यक्ति होता है उसको कहा जाता है, जो कि एक जगह चैन से ना बैठ सके। इसके बाद अट्ठारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, कार्षणी लिखा हुआ है। कार्षणी का मतलब क्या होता है? कार्षणी शब्द ये नया नहीं है, इससे पहले के टेस्ट में आ चुका है, इसलिए कहा जाता है क्रमवार तरीके से देखिए। तो इसका अर्थ अर्थात जो पर्यायवाची है वो आपको बताना है। तो ये आत्मप का पर्यायवाची है, गजेंद्र का पर्यायवाची है, कामदेव का पर्यायवाची है या फिर क और ग दोनों सही है। तो अठारहवें का जो राइट आंसर है, पहले से देखिए अच्छे से, घ वाला हो जाएगा, क और ग दोनों सही। असल में कार्षणी जो है वो कामदेव को कहा जाता है, उन्हीं को आत्मप भी कहा जाता है और कामदेव भी कहा जाता है, ये तो उनका मूल नाम है। गजेंद्र उनको नहीं कहा जाता है, तो इसमें घ वाला हो जाएगा। इसके बाद उन्नीसवें नंबर के प्रश्न को देखें, यहाँ लिखा हुआ है अध्यर्घ। ये जो शब्द है ना अध्यर्थ, अब ये शब्द जो है इसका मतलब क्या है ये आपको बताना है। तो ये देव का पर्यायवाची है। अध्यर्थ का मतलब क्या होता है वो यहाँ दिया हुआ है, अंतरिक्ष, ठीक है, नोट में दे दिया है। अध्यर्थ मतलब होता है अंतरिक्ष। अब इसका पर्याय आपको ढूंढना है, तो दिव होगा, ख होगा, द्यु होगा या फिर सभी होंगे। ये दयु नहीं है बल्कि द्यु है, इस प्रकार से लिखा जाएगा, मतलब द और य का समावेश कर देंगे। तो उन्नीसवें का जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा सभी, यानी घ वाला। देव भी कहा जाता है, ख भी कहा जाता है। ख जो है ना वो भी यहाँ अंतरिक्ष के लिए इस्तेमाल होने वाला शब्द है और द्यु भी कहा जाता है। तो इसमें जितने हैं वो सभी सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कपिंजल किसको कहते हैं? कपिंजल अभी आपने पिछले वाले टेस्ट में देखा था शब्द। तीतर को कहा जाता है, बंदर को कहा जाता है, कबूतर को कहा जाता है या फिर मोर को कहा जाता है। तो ये इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा बंदर को। इसका जो ख वाला है वो सही है, बंदर को कहा जाता है। बाकी जो नाम है उसको नहीं इसमें घुसाएंगे। इसका बीसवें वाले का आपने देखा। इसके बाद अब इक्कीसवें से चलते हैं आगे। वाक्यांश के लिए एक शब्द वाला प्रश्न यहाँ से शुरू होता है। चार पायों यानी समय के जो चार चरण होते हैं, ध्यान से देखें, चार पायों यानी समय के चार चरणों की अवस्था जिसमें उलट फेर जारी रहता है वो क्या कहलाती है?
ये चार पाई जो सोने वाली चारपाई होती है उसको नहीं कहा जा रहा है। जो समय के चार चरण होते हैं व्यक्ति के जीवन में आते हैं, उसमें उस उसके जीवन में काफ़ी उलटफेर होता है, उसको क्या कहते हैं? पनौती कहते हैं, साढ़े साती कहते हैं, जीवन चक्र कहते हैं या ऐषणा कहते हैं, बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा पनौती। पनौती जो समय होता है ना, कहते हैं कि पनौती चल रही है उसके ऊपर, शनि की पनौती। तो इसका मतलब क्या है कि उस समय उसके जीवन में उथल पुथल चल रही है, अच्छा समय जो नहीं होता है और ये काफ़ी लंबा खिंचता है, चार चरणों की अवस्था होती है, उस समय उलट फेर जीवन में होता है, उसको कहा जाता है पनौती। इसके बाद नेक्स्ट साढ़े सात ही जो है वो साढ़े सात साल चलती है, शनि की दशा होती है। जीवन चक्र तो ये पूरी आयु की जो स्थितियां हैं उसको कहा जाता है। इसके बाद देखिए बाईसवें नंबर के क्वेश्चन को, यहाँ लिखा हुआ है मुसम्मा, ठीक है, ये शब्द जो दिया है इसका मतलब है मुसम्मा। अब इसमें आपको देखकर बताना है, ये बाईसवें नंबर के क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, इस मुसम्मे का अर्थ क्या होता है? ये नाम भर का इसका तात्पर्य होता है, यहाँ नाम भर का, नाम भर का यानी नाम मात्र का, ठीक है, ये इसका मतलब होता है। कहने भर का या तथाकथित या सभी, तो मुसम्मा का ये सभी अर्थ होता है। कहने भर की कोई चीज़ है, नाम मात्र की कोई चीज़ है, तथाकथित है मतलब उसके द्वारा कही गई है, तो उसको कहेंगे मुसम्मा। इसके बाद ट्वेंटी थ्री को देखते हैं, जिस भाषा का, जिसका भाषा द्वारा वर्णन असंभव हो, यहाँ ध्यान से देखें, जिसका भाषा द्वारा वर्णन असंभव हो उसको क्या कहा जाएगा? अनिर्वचनीय कहा जाएगा, अवध कहा जाएगा, दोनों कहा जाएगा या कोई नहीं कहा जाएगा, बताइए। तो इसे अगर देखा जाए तो इसका जो राइट आंसर है देख लीजिए, ये असल में अवध नहीं है बल्कि अवध्य है। यहाँ पर जो शब्द है ना वो अवध्य है, इस प्रकार से लिखा जाएगा, अवध्य होता है। अवध्य मतलब क्या? जिसे कि वध्य न किया जा सके अर्थात बोला न जा सके, तो अनिर्वचनीय भी उसको कहते हैं जिसका कि भाषा द्वारा वर्णन करना असंभव हो जाए, और अवध्य भी कहते हैं। तो इसमें दोनों हो जाएगा, यहाँ अवध नहीं है बल्कि अवध्य है, तो इसका दोनों सत्य, ग वाले को चुनते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को देखिए, उत्तमंग लिखा है और उत्बंग लिखा है। यहाँ पर उत्तमंग है, उत्तमंग को आप चाहें तो इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, इसमें आधा त भी लग सकता है, यहाँ वर्तनी की बात तो है नहीं, हम लोग वाक्यांश देख रहे थे। तो उत्तमंग इस प्रकार से लिखा, या यहाँ पे अंग्या लगा दिया और इसके नीचे ऐसे हलंत लगा के ग लिख दिया, या ग इसके नीचे ही लटका दीजिए, तो वो भी लिखने का तरीका हो सकता है, ऐसे भी लिखा जा सकता है, बस यहाँ बिंदी की आवश्यकता है। और उत्बंग में भी वही जरूरत है, ठीक है। तो उत्तमंग और उत्बंग ये जो शब्द है इनका मतलब क्या होता है? ये शरीर के मध्य भाग को कहा जाता है, या शरीर का वह भाग जो कि मस्तिष्क के अंदर होता है उसको कहा जाता है, शरीर के ऊपरी भाग को कहा जाता है, या ख और ग दोनों को कहा जाता है, बताइए। और 24 जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें से ख वाला, शरीर का वह हिस्सा जो कि मस्तिष्क के अंदर होता है, मस्तिष्क के अंदर क्या क्या होता है वो सब जो होता है उसको उत्तमंग कहा जाता है या उत्तबंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, जुंज। जुंज को लिखने का तरीका ऐसे भी हो सकता है और जो प्रा, प्राचीन प्रचलन था उसमें या आदि लगा सकते हैं, मतलब कुछ इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, वो भी सही। जुंज। अब आपको बताना यह है कि इसका अर्थ क्या होता है, इसका मतलब आपको बताना है। तो दधीची की हड्डी से बना हुआ वज्रायुध, दो धुरंधरों के बीच में हो रहा द्वंद्व युद्ध, या फिर भगवान शिव की तांडव मुद्रा, या इसमें से कोई नहीं। जुंज का मतलब क्या है?
तो जो वज्र या देवराज इंद्र का जो वज्रायुध था, जो कि महर्षि दधीच की हड्डियों से बना हुआ था, उसी को कहा जाता है जुंज। नेक्स्ट, यहाँ देखें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पर कहा गया कि पौरुष विहीन जो नपुंसक नर होता है उसको क्या कहा जाता है? पौरुष विहीन जो नपुंसक नर होता है, मतलब उसके अंदर प्रजनन क्षमता नहीं होती है, पौरुष नहीं होता है, तो उसको क्या कहते हैं? खोजा कहते हैं, पंड कहते हैं, छक्का कहते हैं, सभी कहते हैं। तो सभी कहते हैं, मतलब वो जो उसकी प्रजनन क्षमता है वो नष्ट हो चुकी है, तो उसको खोजा, ये बनाए भी जाते हैं और प्राकृतिक भी होते हैं। पहले के समय के जो राजा रजवाड़े होते थे उनके राज दरबार में इस प्रकार के पुरुषों को रखा जाता था। ये शारीरिक रूप, शारीरिक रूप से अगर देखा जाए तो काफ़ी बलशाली होते थे, मतलब इनकी सामर्थ्य अच्छी खासी होती थी, तो ये रक्षक के तौर पे काम करते थे और इन्हें रनिवासों में काम पर लगाया जाता था और इनके पौरुष्य को इसलिए नष्ट कर दिया जाता था ताकि ये किसी रानी पर अपनी गलत निगाह न डाल सके। राजाओं के दिमाग में ये खटका रहता था ना कि रानियों को ये गलत निगाह से न देखे, तो इसलिए इन्हें खोजा बना दिया जाता था बच्चे पर से ही, और इसी काम के लिए ट्रेंड किया जाता था। तो ये पूरी बात है। और इसमें खोजा, पंड और छक्का ये सभी एक ही शब्द के अर्थ हैं, इसका जो घ वाला है वो सही। इसके बाद 27 को देखिए, यहाँ पर लिखा है अनिभृत अनीह, ये दो शब्द है ना, इसका अर्थ क्या होगा? दोनों समानार्थी। तो अनिभृत और अनीह किसको कहा जाता है? जिसके अंदर कोई लाज शर्म न बची हो, जो जरूरत से ज़्यादा बात करता हो यानी वाचाल हो, जो प्रकृति से भीरु अर्थात डरपोक हो। बताइए इसमें से कौन सा होगा? और 27 जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा इसका क वाला, जिसमें कोई लाज शर्म न बची हो, जिसे बेहया कहा जाता है, उसी को दूसरे शब्द में कहते हैं अनिभृत अनीह दोनों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, जो निगाह में आ जाए या नजर में आ जाए, ठीक, उसको क्या कहेंगे? उसको चाक्षुष कहेंगे, दीदारू कहेंगे, दोनों कहेंगे या कोई नहीं कहेंगे? इसे जरा देखकर बताइए। तो इसमें दोनों कहा जाएगा, चाक्षुष भी कहा जाता है, दीदारू भी कहा जाता है, दोनों दो भाषाओं के शब्द हैं, लेकिन अर्थ एक ही है। ग वाला सही हो जाएगा, जो निगाह में आ जाए, यहाँ पे ऐसे ऑब्लिक होना चाहिए था, नजर आ जाए, उसको कहेंगे चाक्षुष या दीदारू। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29, टेढ़ी गर्दन वाला जो जीव होता है उसको क्या कहते हैं? शुतुर कहते हैं, धौला कहते हैं, टेढ़ा चंद कहते हैं, अष्टावक्र कहते हैं, बताइए। हालांकि सभी जो है यहाँ जो संबोधन है वो टेढ़ी चीज़ों के लिए ही है, लेकिन जिसकी गर्दन टेढ़ी हो उसको क्या कहेंगे? तो क्वेश्चन नंबर 29 और इसका जो राइट आंसर है वो शुतुर हो जाएगा, इसीलिए शुतुरमुर्ग जो नाम है वो रखा गया है। शुतुरमुर्ग अर्थात ऐसा मुर्गा, ऐसे बड़े साइज का मुर्गा जिसकी की गर्दन टेढ़ी हो, तो शुतुरमुर्ग की गर्दन आप देखिए कैसी होती है। इसके बाद नेक्स्ट, और वो सोता कैसे है? अपनी गर्दन यानी जो सिर होता है उसको जमीन में घुसा कर ऐसे सोता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी को देखिए, चारागाह वाली जमीन कहलाती है। चारागाह वाली जो जमीन होती है उसको क्या कहा जाता है? अतिक्षा कहा जाता है, अवीची कहा जाता है, खरक कहा जाता है या फिर सभी कहा जाता है? तो अतिच्छा और अवीची जो है ये खाली पड़ी जमीन को कहा जाता है, चारागाह उसमें है या नहीं इसकी कोई व्याख्या नहीं है, लेकिन खरक कहा जाता है एग्जैक्टली जो ग्रासलैंड होता है, जो पॉस्चर होते हैं उनको कहा जाता है, ठीक। तो इसमें खरक हो जाएगा। इसके बाद थर्टी वन से अब यहाँ से स्टार्ट होता है तद्भव तत्सम। छेपण शब्द एक तत्सम शब्द है, छेपण जो शब्द है वो क्या है? तत्सम है, इसका आपको तद्भव तलाशना है। तो तद्भव खोज लीजिए, इसमें दिया है छोड़ना। देखिए छेपण जो है वो तत्सम है, इसका तद्भव क्या होगा? छोड़ना होगा, छानना होगा, छेपना होगा या खपाना होगा, बताइए।
तो थर्टी वन इसको अच्छे से देखिएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो खपाना हो जाएगा। कहते हैं कि इस चीज़ को खपा रहे हैं, ज़्यादा है लेकिन हम खपा लेंगे, ठीक है। तो वो समायोजन की जो प्रक्रिया होती है उसको क्षेपण कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, खटक्किका, यहाँ पे खटक्किका लिखा हुआ है, ठीक है। तो खटक्किका जो शब्द है ये एक तत्सम शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है आपको बताना है, मतलब तद्भव आपको बताना है। तो गवाक्ष होता है, दरीचा होता है, ड्योढ़ी होता है या खटिया होता है, बताइए। ये खटक्किका है। और थर्टी टू का जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा ख वाला, यानी दरीचा। अब यहाँ पर तद्भव बताने के लिए नहीं कहा था, इसका मतलब बताने के लिए कहा था। तो ये तो तत्सम हो गया और इसको हम लोग तद्भव में कहते हैं खिड़की, और खिड़की को ही कहते हैं दरीचा, ठीक है। तो खिड़की का यहाँ पर्यायवाची दे रखा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को देखिए, गवाक्ष मतलब क्या होता है? अच्छा, पुराने समय के जो घर होते थे ना, उसमें ताखे बने होते थे, जैसे मकान की दीवारें होती हैं तो अलमारी पूरी बनी होती थी, वो तो अलग चीज़ होती थी। कहीं कहीं ऐसे छोटे छोटे खाने बने होते थे गहरे गहरे, उसमें आप दिया रख सकते थे, जैसे दीपदान है तो यहाँ रख दिया, यहाँ से रोशनी हो रही है। पहले के समय में लाइट नहीं होती थी, या कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है तो इसके अंदर रख दिया, बिल्ली वहाँ तक नहीं पहुँच पा रही है, तो उसको गौखा बोलते थे गाँव में, और उसका जो शुद्ध रूप होता था वो गवाक्ष होता था, ठीक है। और इसके अलावा झरोखे को भी गवाक्ष कहा जाता है, ये जालदार झरोखे को भी कहा जाता है, तो दोनों यहाँ पे संबंध जो संबोधन है वो इस्तेमाल होते हैं, उसको ताखा बोलते थे, ठीक है। और ड्योढ़ी और खटिया, ये दोनों, ड्योढ़ी मतलब जो ड्योढ़ी होती है मतलब मकान की चौखट होती है उसको कहा जाता है, और खटिया ये चारपाई को कहा जाता है, इस प्रकार से तो इसका दरीचा हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, गन्ने की खोई ईंधन के काम आती है। गन्ने की जो खोई होती है वो ईंधन के काम आती है, तो खोई का जो तत्सम रूप है वो क्या होगा? मतलब गन्ने को पेरते हैं ना, तो पेरने के बाद उसका जो रस है उससे तो गुड़ वगैरह या चीनी बना लेते हैं, जो उसका अपशिष्ट बच, बच जाता है, मतलब गन्ने का छिलका आप कह सकते हैं, या उसकी जो बची हुई हड्डी है उसको खोई कहा जाता है। वो ईंधन जलाने के काम में आती है, चीनी मिल में ही उसको यूज़ कर लेते हैं, खपा लेते हैं। खैर, तो उस खोई का तत्सम रूप आपको बताना है, वो छोद्य होगा, खोद्य होगा, छोद्र होगा या खोद्र होगा, इसमें से होगा क्या? और थर्टी थ्री इसका जो राइट आंसर है वो छोद्र हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, लिखने का यही तरीका होता है, छोद्र। इसके बाद थर्टी फोर, गैरिक, गार्थ और चूड़ा। गैरिक, गार्थ और चूड़ा, ये तीन शब्द हैं, मतलब शब्द त्रयी है, ये तत्सम है, ठीक है। अब इनका तद्भव आपको तलाशना है। तो गैरिक का होता है गेरू, लेकिन गेरू चुनने से कुछ नहीं होगा क्योंकि इसमें सभी में गेरू दिया हुआ है। गार्त का मतलब क्या होता है? गड्ढा होता है कि गाड़ी होता है, वो आपको चुनना होगा। और चूड़ा का मतलब चोटी होता है कि चटाई होता है, देख लीजिए और बताइए। तीनों का युग्म एकदम सही सही चुनना है। और थर्टी फोर का जो राइट आंसर है वो ग हो जाएगा, गेरू, गाड़ी, गाड़ी और चोटी, ठीक है। यहाँ चोटी होगा असल में, ये इस प्रकार से लिखा जाएगा, चोटी, चोड़ी नहीं है चोटी, ठीक। गेरू ये गैरिक, मतलब गेरू जो है वो तद्भव है, गैरिक उसका तत्सम है। गाड़ी का गार्थ होता है और चोड़ी यहाँ नहीं चोटी होगा तो चोटी का चूड़ा होता है, इस प्रकार से लिखेंगे, इसका ग वाला सही। इसके बाद आगे चलते हैं, पैंतीसवें को देखिए, याति, याति शब्द दिया है, अब इसका ये तत्सम है, इसका जो तद्भव है वो आपको बताना है, उचित अर्थ बताइए। यहाँ इसका अर्थ होता है जाना होता है, यह होता है या यही होता है, बताइए इसमें से कौन सा होगा।
और थर्टी फाइव का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा जाना, याति मतलब जाना, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट, गवाक्ष का समानार्थी तत्सम शब्द कौन सा होगा? ठीक, गवाक्ष का समानार्थी तत्सम आपको इसमें से ढूंढना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से जालक हो जाएगा, ठीक। इसका अर्थ समझ रहे हैं, यहाँ तात्पर्य यह है कि गवाक्ष खुद तत्सम है, गवाक्ष एक तत्सम शब्द है, इसी के जैसा और इसी के समान अर्थ रखने वाला एक और तत्सम आपको ढूंढना है, तो यहाँ आप चुनेंगे जालक को। जो गवाक्ष होते हैं यानी झरोखे होते हैं ना, उसमें ऐसे जालियां बनी होती हैं ताकि उस पार से रोशनी आ सके या आप उस पार देख सकें, छोटी सी ऐसे जालीनुमा आकृति होती है, तो इसको जालक कहते हैं। झरोखा तो बोलते ही हैं लेकिन वो तद्भव हो जाएगा, गौखा बोलेंगे तो वो भी तद्भव हो जाएगा, तो और सब इसमें होने से रहा, इसका ग वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अर्धपंज एक तत्सम शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है ये बताइए। ढौचा होता है, अधाइया होता है, अधपौआ होता है, या फिर कोई नहीं होता है, ये भी दिया हुआ है। और इसका जो करेक्ट आंसर है इसे पहले देख लीजिए, ढौचा हो जाएगा। ढौचा या ढैंचा होता है, एक प्रकार की वनस्पति होती है जो कि खेतों में उगाई जाती है और वहीं पर ये खड़ी होती है, बड़ी होती है, उसके बाद फिर गिर कर सूख जाती है, सड़ने लगती है और सड़ने के बाद ये खाद बन जाती है। इसके जो अवशेष होते हैं ना वो खाद के तौर पे इस्तेमाल होते हैं, तो ये बायो फर्टिलाइजर एक तरह से होता है, इसको ढैंचा कहते हैं। तो अर्धपंज इसका तत्सम रूप है। इसके बाद आगे चलते हैं, अधैया और अधपौआ जो है ये नापने की इकाइयाँ हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निरालय। निरालय जो शब्द दिया है ये एक तत्सम शब्द है, इसका उचित तद्भव क्या होगा ये आपको बताना है। निरामय होगा, निर्मा होगा, निराला होगा या निराली होगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो निराला हो जाएगा। निराला जो है वो तद्भव शब्द है, इसका शुद्ध तत्सम क्या होगा, निरालय। इसके बाद next question number thirty nine, भद्र, ये जो शब्द है ये तद मतलब ये तत्सम रूप है, तो इसका तद्भव क्या होगा बताइए। भद्र को यहाँ भद्र लिखा नहीं है वैसे, भद्र ऐसे लिखा जाएगा, उसी तरह से इसको देखिएगा, ये वाला नहीं बल्कि ये वाला। हाँ, तो भद्र का तद्भव आपको बताना है, बताइए। भदूत होगा, भंता होगा, भदत होगा या भोला होगा। तो भदत का मतलब क्या होता है, भला। भदत जो शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ होता है भला। भोला जो है ये भोला भाला मतलब सीधा साधा व्यक्ति, भदूत नहीं हो सकता, भंता होता है, ठीक है। भंता जो शब्द है वो इस्तेमाल होता है। भंता या भद्र, ये बौद्ध धर्म में आप सुनते होंगे, भंते यानी भद्रे या सज्जन पुरुष को कहा जाता है, तो इसका ख वाला सही। इसके बाद चालीसवें नंबर के अंतिम तद्भव तत्सम को देखते हैं, जिसमें कहा गया कि मणिपा एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा जरा बताइए। तो मणिका होगा, मणिप्रू होगा, माणिक्य होगा या फिर मणि होगा, इसमें से कौन सा हो सकता है। और इसका जो राइट आंसर है वो माणिक्य हो जाएगा। मणिपा तद्भव है और इसका जो शुद्ध तत्सम रूप है वो माणिक्य हो जाएगा। बाकी जो देख रहे हैं मणिप्रू कोई शब्द नहीं होता है, मणिका जो है ये अर्ध तत्सम है, शुद्ध रूप है माणिक्य, एक रत्न होता है। और मणि जो है ये तो आप जानते ही हैं, सर्प मणि की बात हो रही है। Next question number forty one, वर्तनी शुद्धि वाला, माफ कीजिएगा विशेषण विशेष्य वाला जो क्रम है वो शुरू होता है। तो अध्ययन शब्द का विशेषण आपको बताना है। अध्ययन क्या है, ये विशेष्य है, इसका विशेषण क्या होगा, अधि होगा, अधीत होगा, अध्य होगा या सभी गलत है, ये वाला हो जाएगा।
तो इसमें अगर आप देखें तो अधीत होगा। अधि और अध्य कोई शब्द नहीं है, अधीत होता है, अध्ययन से अधीत जुड़ा हुआ है। अधीत मतलब जिसका कि अध्ययन कर लिया गया उसको कहते हैं। इसके बाद बयालीसवें को देखिए, विशेष विशेषण युग में है, उसमें से आपको गलत का चुनाव करना है। तो ग्रहण और ग्राह्य दिया है, ऋषि और आर्ष दिया है, मतलब इधर आपका विशेष्य है, इधर आपका विशेषण है, राधा से राधेय है और कोई भी गलत नहीं है ऐसा दिया है। तो इसका घ हो जाएगा, कुछ भी गलत नहीं है। ग्रहण से ग्राह्य बनता है, ऋषि से आर्ष बनता है, राधा से राधेय बनता है, कुछ भी इसमें गलत नहीं। इसके बाद 43, इसमें आपको सही युग्म का चयन करना है। तो संप्रदाय से सांप्रदायिक, स्तुति से स्तुत्य, शिव से शैविक और ख और ग दोनों, बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो 43 इसका जो घ वाला है वही सही है, मतलब ख और क दोनों सही है इसमें, केवल ग वाला गलत है। ये दोनों सही है, संप्रदाय से सांप्रदायिक सही है, स्तुति से स्तुत्य सही है, शिव से शैव होगा, शैविक कोई शब्द नहीं होता है, शैव होता है, तो ये वाला गलत है, तो इसका घ हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, पालतू अमेरिकी तिकोना, ये तीन शब्द है ना, ये किस प्रकार का विशेषण है? मतलब ये विशेषण के तौर पे अगर इस्तेमाल किया जाए तो ये किस प्रकार के विशेषण कहलाएंगे? गुणवाचक होंगे, सार्वनामिक होंगे, प्रविशेषण होंगे या फिर कुछ नहीं होगा। तो ये गुणवाचक विशेषण है, इसमें कोई संदेह नहीं है, ना तो यहाँ संख्या है, ना मात्रा है, ना कोई अनिश्चय ही है, सब कुछ सीधा साधा है। तो ये सभी जो है ये गुणवाचक विशेषण है। पालतू होना किसी पशु का गुण है, किसी देश का वासी होना ये भी एक गुण में आएगा, और किसी आकृति का एक विशेष रूप में होना, मतलब तीन कोण की आकृति है तो ये तीन कोण उसका क्या है, गुण है, तो ये गुणवाचक विशेषण में आएगा। इसके बाद 45 में चलते हैं, संकेतवाचक विशेषण होता है, क्या होता है ये आपको देखना है। संकेतवाचक कहा जाता है उसको, अव्ययी कहा जाता है, सार्वनामिक कहा जाता है या क्रिया विशेषण कहा जाता है, ये आपको देखना है। तो सार्वनामिक विशेषण होता है। संकेतवाचक विशेषण कैसा होता है? सार्वनामिक विशेषण होता है, इसका ग वाला सही, इसके प्रकार देखने थे। इसके बाद 46, पृथ्वी का विशेषण क्या होगा? तो पृथ्वी से बनने वाले विशेषण कुल मिलाकर आपको बताने हैं। पृथ्वी जो है वो संज्ञा है, स्त्रीलिंग है। पार्थिव होगा, प्रथा होगा, पार्थ होगा या फिर सभी होंगे, बताइए। तो इसमें पार्थिव हो जाएगा। प्रथा और पार्थ ये दोनों एक दूसरे से बने हुए शब्द हैं। प्रथा जो है वो यहाँ अगर देखा जाए तो ये संज्ञा शब्द है और पार्थ उसी से बनने वाला विशेषण है, ठीक है। तो ये विशेष विशेषण का जोड़ा हो गया, इसको बाहर कर देते हैं। पृथ्वी से बनने वाला पार्थिव होगा। इसके बाद 47 को देखते हैं। यह साड़ी बहुत सुंदर है, यह साड़ी बहुत सुंदर है। अब इसमें प्रयुक्त विशेषण कैसा है? गुणवाचक विशेषण है, सार्वनामिक विशेषण है, प्रविशेषण है या फिर कुछ नहीं है? तो आप देख रहे हैं कि इसमें दो विशेषण शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। यह जो है वो तो सर्वनाम हो गया, साड़ी जो है वो संज्ञा हो गई, तो ये दोनों विशेष्य हो गए, है जो है वो सहयोगी क्रिया हो गई, उसको जाने देते हैं। विशेषण कौन से हैं? दो हैं, बहुत और सुंदर, दोनों गुणवाचक विशेषण है। मतलब एक परिमाणवाचक है, दूसरा गुणवाचक है, और दोनों एक साथ इस्तेमाल हुए हैं। सुंदर के साथ, मतलब सुंदर जो शब्द था उसकी विशेषता बताने के लिए हमने उसके साथ बहुत लगा दिया, तो विशेषण के ऊपर विशेषण यानी प्रविशेषण। इसके बाद अड़तालीसवें को देखिए, वे गायें वे गायें मतलब कितनी गायें हैं ये आप नहीं जानते, लेकिन ये जानते हैं कि एक से अधिक गायें, ठीक है। तो ये कौन सा विशेषण है? अनिश्चय सार्वनामिक है, प्रश्नवाचक सार्वनामिक है, निश्चयी सार्वनामिक है या गुणवाचक है, बताइए। तो 48 का राइट आंसर क्या होगा? ये निश्चयी सार्वनामिक है। ये तो आप जानते हैं ना कि वही गायें हैं। अब यहाँ पर संख्यावाचक की मात्रा रहती, मतलब उसकी बात रहती तो उसमें अनिश्चित और निश्चित में हम विचार करते, लेकिन संख्यावाचक यहाँ दिया ही नहीं है। यहाँ या तो गुणवाचक दिया है या सार्वनामिक दिया है, तो ये निश्चयी सार्वनामिक विशेषण। इसके बाद 49 को देखिए, त्रिकालदर्शी यानी तीनों कालों को, भूत भविष्य वर्तमान को देखने वाला जो व्यक्ति है उसको कहा जाता है। तो ये शब्द है क्या? ये विशेषण है, योगरूढ़ है, मतलब योग करके बनाया गया शब्द है, या विशेष्य है, या फिर इसमें से कुछ नहीं। तो 49 का करेक्ट आंसर इसमें से पहले सोच लीजिए और बताइए। इसका हो जाएगा विशेषण, त्रिकालदर्शी यानी तीनों कालों को देखने वाला। त्रिकाल जो है वो विशेष शब्द है, उसमें आपने दर्शी जोड़ दिया। दोनों अलग अलग अगर रखे जाएंगे तो दोनों दो चीज़ें बनेंगे, लेकिन यहाँ दोनों को एक में घुसा दिया गया है। हालांकि ये योगरूढ़ तो है, लेकिन योगरूढ़ वाली अवस्था पे इस पे विचार ही नहीं करेंगे जब ये विशेषण के तौर पे दिखाई दे रहा है, तो क वाला हो जाएगा। इसके बाद पचासवें को देखते हैं। यहाँ देखें क्या दिया है, निचला पिछला ऊपरी, निचला पिछला ऊपरी, यह सब किस प्रकार के विशेषण, मतलब इनकी कौन सी वेराइटी। ये क्रिया विशेषण है, अव्ययी विशेषण है। क्रिया विशेषण का मतलब क्या होता है? क्रिया के सहारे बनने वाले विशेषण। अव्ययी विशेषण का मतलब होता है अव्ययों के सहारे, अव्यय जो होते हैं, अव्यय शब्द होते हैं, उनके सहारे बनने वाले विशेषण। विधेय और उद्देश्य विशेषण आप जानते ही हैं, कर्ता से पहले कर्ता के बाद में। तो इसमें से होगा क्या? और प्रतिशेषण भी दिया हुआ है, ये भी एक नई कैटेगरी यहाँ पर ईजाद कर ली गई है। असल में ये प्रतिशेषण नहीं है, प्रविशेषण, इस प्रकार से लिखा होना चाहिए। चलिए अब इसमें बताइए, देख लीजिए और देखिए। तो इसका करेक्ट आंसर ख हो जाएगा। ये अव्ययी विशेषण, निचला पिछला ऊपरी आज अगला, इस प्रकार से जो शब्द इस्तेमाल होते हैं ना, ये अव्ययी विशेषण होते हैं। असल में ये सब अव्ययों से बनने वाले विशेषण होते हैं। इसके बाद 51 से अब आगे चलते हैं। यहाँ से वर्तनी शुद्धि वाला आरंभ होता है जो कि 60वें प्रश्न तक बना रहेगा। निम्नलिखित शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है वो आपको देखना है। तो यहाँ संन्यास लिखा है, लिखने का तरीका देख लीजिए। स के ऊपर बिंदी है, सामान्य स है और उसके ऊपर बिंदी है, आधा न है फिर यास है, ठीक है। और दिया है कैलाश, कैलाश कैसे लिखा है वो देखिएगा। उसके बाद लिखा है कैकेयी, आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो सभी सही है। संन्यास बिल्कुल ऐसे ही लिखा जाता है, कैलाश नहीं होता है, बड़ा श नहीं होता है, बल्कि छोटा सा होता है। कैकेयी ऐसे ही लिखा जाता है, तो सभी सत्य है। इसके बाद 52 को देखिए, गुलाब जामुन मुझे बेइंतहा पसंद है, गुलाब जामुन मुझे बेइंतहा पसंद है। अब ये जो वाक्य है ये दोषपूर्ण है। दोषपूर्ण क्यों है, मतलब किस वजह से गलत गलत हुआ है, ये आपको देखना है। तो इसमें क्रम गड़बड़ है, यहाँ कम गड़बड़ नहीं बल्कि क्रम गड़बड़ है। शब्दों का चयन ही ठीक नहीं किया गया है, वर्तनी में गड़बड़ी है, वर्तनी कहीं कहीं गलत है ऐसा कहा गया, या दोष है ही नहीं, मतलब हमें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, इसमें कोई गलती नहीं है, सब सही है।
तो इसमें गलती तो है, गलती आप ये नहीं कह सकते कि नहीं है, और ये देखकर भी मालूम हो रहा है इसमें शब्दों का गलत चयन किया गया है। बेइंतहा जो है ना, ये किसी भावना के लिए इस्तेमाल हो सकता है, किसी मिठाई के लिए यूज़ नहीं होगा। तुमसे मैं बेइंतहा प्यार करता हूँ, तो वहाँ प्यार के मामले में या बेइंतहा नफरत करता हूँ, तो जो भावनाओं को उजागर करने के लिए आप शब्द इस्तेमाल करेंगे वहाँ ठीक है कि बेइंतहा मतलब इम्तिहान की ज़रूरत नहीं है, ये एकदम सच्चा है, सच्ची नफरत है या सच्चा प्यार है, ये कहने का मतलब। बेहद पसंद है ये कह सकते हैं, ठीक है। गुलाब जामुन या गुलाब या कोई भी ऐसी वस्तु जो है वो मुझे बेहद पसंद है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, ऐसे कहेंगे। तो शब्द का चयन गड़बड़, ठीक है, तो इसमें ख वाला हो जाएगा। इसके बाद 53 को देखिए, अशुद्ध शुद्ध शब्द युग्मों में से गलत की तलाश आपको करनी है। तो बधाइयाँ लिखा है, बधाइयों को लिखने का तरीका देखिए, यहाँ पर बड़ी ई थी उसको हटाकर छोटी ही कर दिया गया, तो ये तरीका है, मतलब ये अशुद्ध है ये शुद्ध है। इकाई ऐसे नहीं लिखा जाएगा, बल्कि जो पहली ई है वो छोटी होगी और अंतिम वाली ई बड़ी होगी, ऐसे लिखा जाएगा। उषा नहीं होता है बल्कि उषा होता है, मतलब छोटा ऊ रहता है, या फिर कुछ भी इसमें गलत नहीं है, बताइए। तो 53 इसे पहले अच्छे से देखिएगा और फिर इसका देख लीजिए घ वाला हो जाएगा, इसमें सभी सही है। बधाइयाँ बिल्कुल ऐसे ही लिखते हैं, इकाई लिखने का भी यही तरीका होता है, और उषा होता है ना कि उषा, ठीक है। उच्चारण अगर आप सही करेंगे तो लिख लेंगे सही, इसमें कुछ भी गलत नहीं। इसके बाद 54 को देखिए, यहाँ लिखा हुआ है अत्यधिक, अत्याधिक लिखा है असल में, अत्याधिक। इसके बाद पहला द्वारिका, ये जितने भी शब्द आप देख रहे हैं ना, इसमें किस प्रकार की वर्तनी की गड़बड़ी है। वर्तनी गलत तो है, अत्याधिक, पहला, द्वारिका ऐसे लिखा है, तो कौन सा वर्तनी दोष है ये आपको बताना है, और इसे जरा छोटा कर लें ताकि विकल्प दिखाई दे। अब देखकर बताइए, स्वर आगम दोष है, व्यंजन आगम दोष है, स्वर का लोप हो गया है या व्यंजन का लोप हो गया है। और इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा इसमें से क वाला, स्वर आगम दोष है। मतलब यहाँ पे हमने क्या किया, जो अनावश्यक स्वर है उनको थोप दिया, तो स्वर आगम का दोष है। स्वर का लोप नहीं हुआ है, अनावश्यक स्वर लगाए गए हैं या अनावश्यक स्वर हटाए गए हैं, दोनों चीज़ें। यहाँ लगाने की बात हो रही है, लुप्त नहीं किया गया है। अत्याधिक, आ की मात्रा हमने अनायास ही इसमें घुसेड़ दी, आ की मात्रा यानी एक स्वर हमने इसमें अनायास लगा दिया है, अत्यधिक होता है। पहला, इसमें हमने क्या किया, ई जो स्वर है उसको जोड़ दिया, जबकि पहला होता है। द्वारिका नहीं होता है बल्कि द्वारका होता है, तो यहाँ भी हमने ई जो है वो स्वर के तौर पे जोड़ दिया। तो स्वरों का अनावश्यक जो रोपण होता है ना, उसको कहा जाता है स्वर आगम दोष, जहाँ आवश्यकता नहीं है वहाँ आपने लगा दिया। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 55 को देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, इसे ध्यान से देखिए पहले, कालंदी, ये शब्द क्या है, कालंदी, ये गलत शब्द है, ये एक शुद्ध शब्द नहीं है, गलत है। दोष क्या है, मात्रा गलत है, स्वर लोप हो गया है, अनुस्वार का गलत इस्तेमाल किया गया है, या चंद्रबिंदु का अभाव हो गया है। तो स्वर का लोप हो गया है इसमें, मतलब इसमें हमने क्या किया, स्वर को अधिरोपित नहीं किया, जोड़ा नहीं, बल्कि स्वर ही हटा लिया, मतलब एक स्वर इसमें होना चाहिए था उसको हमने नहीं लगाया। कालिंदी होता है, कालिंदी किसको कहा जाता है, यमुना को कहा जाता है, तो वो लिखा कैसे जाता है, कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है ना, कालिंदी, यहाँ बिंदी होती है, ऐसे लिखा जाता है। तो बिंदी तो यहाँ मौजूद है, लेकिन जो ये ई की मात्रा थी इसको हमने हटा लिया, और द पे जो बड़ी ई की मात्रा है वो लिखी जानी चाहिए थी। तो स्वरों का हमने यहाँ से लोपन कर लिया, जो बड़ी ई थी उसको हमने छोटी ई में घटा लिया, और जो छोटी ई की मात्रा थी उसको वहाँ से गायब कर दिया, तो स्वर का लोप हो रहा है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56 को देखिए। शब्दों में प्रयुक्त वर्णों को उनके क्रम में न लगाकर उनके नियत स्थान की अपेक्षा कहीं और इस्तेमाल कर दिया जाए तो इससे वर्तनी गड़बड़ हो जाएगी। लेकिन किस प्रकार का दोष पैदा होगा? ये व्यंजन का व्यतिक्रम हो जाएगा, क्रमभंग हो जाएगा, या वर्ण व्यतिक्रम हो जाएगा, या ख और ग दोनों हो जाएगा। कहा क्या गया है, बहुत ध्यान से इसे देखिएगा। शब्दों में प्रयुक्त जो वर्ण है, यानी जो अक्षर होते हैं क, ख, ग, घ या अ, आ, इ, ई, उसको कहा जा रहा है, उनको क्रम में नहीं लगाया गया। मतलब जिस जिस क्रम में उन्हें होना चाहिए था वैसे न लगाकर नियत स्थान की अपेक्षा कहीं और इस्तेमाल कर दिए। मतलब शब्द ही है लेकिन उसमें जहाँ पर जो अक्षर लगाना चाहिए वहाँ न लगाकर कहीं और लगा दिया, तो इससे क्या होगा, वर्तनी गड़बड़ा जाएगी, ये तो आप जानते हैं। लेकिन किस प्रकार का दोष पैदा होगा, व्यंजन का व्यतिक्रम होगा, या क्रमभंग हो जाएगा, या वर्ण व्यतिक्रम होगा, या ख और ग दोनों हो जाएंगे। तो 56 और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा, ध्यान से इसे देखिए, घ वाला, ख तथा ग दोनों क्रमभंग हो जाएगा। पहली चीज तो आपने क्या किया, क्रम बिगाड़ दिया। दूसरी चीज वर्ण व्यतिक्रम कर दिया। अगर आप व्यंजन व्यतिक्रम कहेंगे ना तो सिर्फ जो मतलब वर्णमाला में भी दो तरह के अक्षर होते हैं, एक स्वर होता है, दूसरा व्यंजन होता है। तो व्यंजन व्यतिक्रम कहने का मतलब है कि सिर्फ जो व्यंजन है उन्हीं में व्यतिक्रम पैदा किया गया है, मतलब उन्हें डिस्टर्ब कर दिया गया है, स्वर में नहीं खराबी। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ कहा नहीं गया है, मतलब कैटेगराइज नहीं किया गया है। तो ये क्रमभंग कहा जाएगा या फिर वर्ण व्यतिक्रम कहा जाएगा, मतलब वर्णों का आपने व्यतिक्रम कर दिया है, क्रम बिगाड़ दिया है, तो इसका घ हो जाएगा। इसके बाद 57 को देखिए, याज्ञवल्क्य लिखा हुआ है, ये शब्द देखिएगा याज्ञवल्क्य, ठीक है, शुद्ध नहीं है वो देखकर मालूम हो रहा है, याज्ञवल्क्य होता है, मतलब इसको लिखने का तरीका क्या होता है, याज्ञवल्क्य, ये माफ कीजिएगा इसका जो मिटा मिटाने का तरीका है उससे देख लिया जाए, याज्ञ और ये वल्क्य, क जो है वो आधा रहता है, इस प्रकार से लिखा जाता है। यहाँ कैसे लिखा है, ऐसे लिखा है, तो शब्द जो है वो गलत है। अब इसमें शुद्ध जो शब्द है वो याज्ञवल्क्य है, वो दे दिया है, तो किस प्रकार की त्रुटि है ये आपको बतानी है, शुद्ध वर्तनी नहीं देखनी है बल्कि त्रुटि बतानी है। वर्ण व्यतिक्रम यहाँ पर हुआ है, स्वर का लोप हो गया है, व्यंजन ही गायब कर लिया गया था, या मात्रात्मक गड़बड़ है। तो जरा देखिए दोनों शब्दों को, इस वाले को और इस वाले को, यहाँ छोटा लिखा है, यहाँ उसी को बड़ा लिख दिया गया। यहाँ देखिए आधा ल था, यहाँ पे आधे ल के साथ क्या आ गया, क आ गया, इसी की कमी थी जिसकी वजह से ये शब्द गलत था। तो क क्या है, ये व्यंजन है, स्वर नहीं है। व्यंजन को इसमें से हटा लिया गया था, व्यंजन के लोप की वजह से ये शब्द डिस्टर्ब हो गया था, तो इसका ग वाला हो जाएगा। उस व्यंजन को हमने डाल दिया, शब्द सही हो गया। तो जो सत्तावनवा है इसका राइट आंसर क्या होगा, ग हो जाएगा, व्यंजन का लोप यहाँ पर था। इसके बाद अट्ठावनवे को देखिए, निशंग अर्थात तरकश, निशंग अर्थात तरकश, तरकश मतलब जो तीरों को रखने वाला तुरीड़ होता है, मतलब उसका खोल होता है, उसको कहा जाता है। तो इसकी वर्तनी अशुद्ध है, निशंग जो वर्तनी लिखी है ना, मतलब तरीका लिखा है वो सही नहीं है। अब वो लिखा कैसे जाएगा, शुद्ध रूप में किस प्रकार से हम उसे दर्शाएंगे बताइए। तो इसमें देखिए कैसे लिखा है, निशंक लिखा जाएगा ऐसे, या निःशंग लिखा जाएगा, मूर्धन्य श रहेगा उसके ऊपर ऐसे अनुस्वार रहेगा और आगे दो ऐसे बिंदु रहेगा, ऐसे लिखा जाएगा, या सिर्फ निशंग, बस जो यहाँ तालव्य श था उसकी जगह मूर्धन्य श इस्तेमाल करेंगे, या निशांग होगा, तरीका क्या होगा।
तो इसका ग वाला उचित है। ग वाले में देखिए निशंक इस प्रकार से लिखा जाता है, निशंक अर्थात तर्कश। इसके बाद 59 संक्षिप्तीकरण, यहाँ लिखा है ना संक्षिप्तीकरण, ये दोषपूर्ण शब्द है, इसमें खराबी है। क्या खराबी है बताइए? तो व्यंजन द्वित का अशुद्ध प्रयोग किया गया है, यहाँ आप देखें संयुक्ताक्षरों का व्यवधान पैदा हो गया है, दोनों गड़बड़ है या फिर कुछ भी इसमें सही नहीं है, बताइए। तो जो 59 है ना, इसका राइट आंसर इसमें से हो जाएगा क वाला, व्यंजन द्वित का अशुद्ध प्रयोग किया गया है। संक्षिप्तीकरण, संक्षिप्तीकरण कैसे लिखा जाता है? यहाँ पर जो व्यंजन द्वित है उसका गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया है, क वाला इसका सही होगा। मतलब लिखने का तरीका क्या होता है, संक्षिप्ति और ये त पे बड़ी की मात्रा होती है, संक्षिप्तीकरण होता है। तो यहाँ जो मात्रा है ना उसमें द्वित का प्रयोग गलत हुआ है और इसका क वाला हो जाएगा। इसके बाद साठवें नंबर के प्रश्न को देखें, वर्तनी के लिहाज से कौन सा सही है? उल्लेखित सही है, शुद्धिकरण सही है, वृद्धि सही है या फिर शुद्धिकरण सही है, बताइए। तो जो साठवां है ना, इसका करेक्ट आंसर शुद्धिकरण हो जाएगा। असल में शुद्धिकरण नहीं होता है बल्कि शुद्धिकरण होता है, बड़ी की मात्रा होती है, ठीक। और बाकी जितने हैं उनमें त्रुटि। इसके बाद आगे चलते हैं। असल में यहाँ पर वृद्धि जो लिखा है ये भी सही है, वृद्धि को ऐसे लिखना चाहिए था, यहाँ देखिए इस प्रकार से लिखना चाहिए था, तब ये गलत होता। तो चलिए इसमें दो सही है, दो जो शब्द है वो सही है, हालांकि दो का विकल्प चुनने के लिए आता नहीं है। वृद्धि भी सही लिखा है और शुद्धिकरण भी सही लिखा है, उल्लेखित नहीं होता है, उल्लिखित होता है, ठीक है। और शुद्धिकरण ऐसे नहीं लिखा जाता है, वो आप देख ही रहे हैं। तो इसके ग और घ दोनों सत्य हैं। तो यहाँ तक हमने इस टेस्ट को कंप्लीट किया है। अभी टेस्ट नंबर टेन भी आपको मिलेगा, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए नमस्कार।